Hi everyone, good evening. मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ the bigger picture Adda247 पर। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आज का सेशन मैं शुरू करूँ उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि फटाफट जो है सारे एक बारी आ जाइए, एक बारी सभी ज्वाइन कर लीजिए, उसके बाद आज का हम सेशन शुरू करते हैं। Very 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 good evening everyone, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, uh, एक बारी फटाफट सेशन को ज्वाइन uh, कर लीजिए और उसके बाद शेयर भी कर दीजिए ताकि सारे स्टूडेंट्स तक ये इनिशिएटिव, द बिगर पिक्चर का इनिशिएटिव पहुँच सके। आज के सेशन में हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें करने वाले हैं, साथ ही साथ हम कुछ इंपॉर्टेंट डिस्क्रिप्टिव जो मैं हमेशा लाती हूँ, तो जो यहाँ पर कुछ नए स्टूडेंट्स हैं, हाय हाय हाय, यहाँ पर डेफिनेटली मेरे को कुछ नए स्टूडेंट्स दिख रहे हैं मेरे पेड बैच से भी जो हैं। So very good evening, very good evening Pragya ji, very good evening, very good evening Deepak ji, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सभी क्या रेडी हैं आज के लेक्चर के लिए? ओके, जो यहाँ पर नए हैं मैं एक बारी उनको फटाफट जो है ब्रीफली ब्रीफ कर देती हूँ कुछ चीज़ों के बारे में, यहाँ पर कि किस तरीके से चीज़ें होती हैं और बाकी का एक बारी मैं बता देती हूँ। हाँ जी, सो हम यहाँ पर कुछ मैपिंग से, मैपिंग के द्वारा कुछ सवाल सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। हाय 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 एवरीवन जी, और सेशन को एक बारी शेयर भी करते रहिएगा, सभी स्टूडेंट्स को एक बारी कोई ग्रुप में भी मैसेज डाल दीजिए क्योंकि आ, कि सेशन शुरू हो चुका है ताकि सब लोग जो है ज्वाइन कर लें। और यहाँ पर अप्रोच हमारी बड़ी सिंपल सी रहती है, येट बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये जितनी भी चीज़ें हैं जो आपको मेरे पीछे पीछे दिख रही हैं सारी ही इंपॉर्टेंट है। तो एक हम क्वेश्चन लेते हैं जहाँ पर हम मैपिंग के थ्रू चीज़ें को चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। इसीलिए नहीं क्योंकि वो आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे या नहीं पूछे जाएँगे, बल्कि इसीलिए क्योंकि जब मैपिंग से हम चीज़ें पढ़ते हैं तो हमें ज़्यादा वो याद रहती है, ठीक है, इसीलिए तो वो थोड़ा सा साइकोलॉजिकल जो है आइडिया है मेरा इसके पीछे। एंड हाँ जी, उसके बाद हम उसके बाद हम उसके बाद uh, <clears throat> जो करने वाले हैं मैं आपको बता दूं, उसके बाद जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि करंट क्वेश्चंस भी हम लेने वाले हैं, ठीक है जी। Okay okay, give me just one second. या उसके बाद हम करंट अफेयर क्वेश्चंस और प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उसके बाद टॉपिक ऑफ द डे भी लेंगे। टॉपिक ऑफ द डे में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करते हैं, स्कीम ऑफ द डे भी लेते हैं, और ये इसके साथ साथ यहाँ पर एक डिस्क्रिप्टिव भी मैंने शुरू करा है। यहाँ पर एक टॉपिक हम लेते हैं, आज का बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी एग्जाम आप बैंकिंग का एग्जाम दो ही इसमें लिख रहे हो आपके फेज टू के लिए, यानी डिस्क्रिप्टिव के लिए एमएसएमई करके, और जितने भी सिडबी के स्पेशली यहाँ पर बच्चे हैं जिनका एग्जाम क्योंकि दस दिन बाद ही है, तो उनके लिए हो सकता है सीधा सीधा डायरेक्टली यही सवाल पूछ लिया जाए, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा होगा। बाकी सभी एग्जाम्स के, बाकी सभी स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत ज़रूरी है, बट सिडबी वाले स्टूडेंट्स का अभी दस दिन में ही पेपर है, तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी ये होने वाला है। So are you all excited for today's lecture? Good evening Vijeta ji, good evening Anish ji, good evening Dev Rishi. आप नए हो मेरी क्लास में शायद, है ना? जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं सभी का बहुत बहुत स्वागत है। I am sure आपको आज का सेशन अच्छा लगेगा। तो शुरू करते हैं आज के पहले सवाल के साथ, और पीआईबी से भी जो है मैं यहाँ पर <laughs> okay okay thank you Megha ji, thank you Megha ji. चलिए, सबसे पहले कल ही ये न्यूज़ में आया था, तो आपको मुझे बताना है जितनी भी मिलिट्री एक्सरसाइजेस होती हैं हमारे देश में, हमारे देश जो है, हमारा देश जो किसी और कंट्री के साथ जो भी कंडक्ट करता है, सारी मिलिट्री एक्सरसाइजेज इंपॉर्टेंट होती हैं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट उनमें से दो ही सवाल होते हैं। एक सवाल आता है कि कौन सी कौन सी कंट्रीज़ के बीच में ये मिलिट्री एक्सरसाइज हो रही है, दूसरा सवाल आता है कि जी कब से कब तक हो रही है, या फिर उसमें कुछ अगर इंपॉर्टेंट हुआ है ना, कोई थीम है या कोई इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है उसमें, उसके बारे में पूछ लिया जाता है, है ना। सो यहाँ पर वरुणा की बात हो रही है, इंडिया और कौन सी कंट्री के साथ हुई है। और जैसे ही आ, आप सभी को आंसर, आप सभी ने क्वेश्चन पढ़ लिया है, मुझे आंसर सभी से चाहिए, तो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर लाइव हैं फटाफट सारे लोग एक बार ही आंसर दे दीजिए। लाइव का सबसे ज़्यादा फायदा यही होता है कि हम फटाफट अटेम्प्ट करते रहें। बताइए, तो सभी बताएंगे जी बिल्कुल, ओके ब्रिलियंट, जी जी जी, हाँ जी बिल्कुल। और अगर आपको याद हो, मैंने कुछ दिन पहले ही, क्योंकि मिलिट्री एक्सरसाइजेस ना आती रहती है न्यूज़ में, और मिलिट्री एक्सरसाइजेस में बहुत सारी एक्सरसाइजेस होती है, आपकी नेवी हो सकती है, आर्मी हो सकती है, एयरफोर्स हो सकती है, अलग अलग हो सकती है। तो आपको ये भी याद रखना है कि ये नेवी एक्सरसाइज है या एयरफोर्स एक्सरसाइज है या कौन सी एक्सरसाइज है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। दूसरा, अगर आपको याद हो तो मैंने एक लिस्ट आपको प्रोवाइड करी थी अपने इसी में, द बिगर पिक्चर की पीडीएफ में ही मैंने आपको प्रोवाइड करी थी, जहां पर जितनी भी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइजेस होती हैं हमारे और किसी और देश के बीच में, वो सारी मैंने लिस्ट डाउन करके आपको भिजवाई थी। तो उसको एक बारी आज फिर से जाके ना रिवाइज कर लीजिएगा, है ना, क्योंकि मिलिट्री एक्सरसाइजेस रोज आ, मतलब रोज का, रोज कहने का मतलब है कि काफी काफी बार जो है वो न्यूज में रहती है, तो इंपॉर्टेंट हो जाती है, राइट। बिल्कुल, यहाँ पर आप सभी ने फ्रांस आंसर दिया है और फ्रांस ही यहाँ पर इसका सही आंसर है। ट्वेंटी फर्स्ट, अच्छा ये नंबर भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है, ट्वेंटी फर्स्ट नंबर वाली ये अभी हुई है फ्रांस के साथ, राइट जी बिल्कुल। तो यहाँ पर आप जो है यहीं बस इतना ही याद रखिए, बहुत ज़्यादा कुछ यहाँ पर पूछा नहीं जाएगा, तो इतना ही आपको याद रखना है, राइट। चलिए हाँ जी, आगे बात करते हैं अगले सवाल की। Which of the following statement is true regarding UNSC, यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। आज के ही हिंदू में एक यूएनएससी पे एक आर्टिकल आया हुआ है, तो मैंने सोचा कि आपको यूएनएससी का थोड़ा स्टैटिक पोर्शन में पढ़ा दूं, उस आर्टिकल के बारे में भी मैं पढ़ाऊंगी। देखिए यहाँ पर ना एक सबसे अच्छा फायदा ये है कि जब भी मैं आपको जिस तरीके से करंट अफेयर करवा रही हूँ, आपका करंट पोर्शन भी कवर हो रहा है। ओके, मैं साइड हो जाती हूँ ताकि आपको क्वेश्चन दिखे। आपका करंट पोर्शन भी कवर हो रहा है और उसके साथ साथ आपका स्टैटिक भी मैं लिंक करके आपको पढ़ाती हूँ, है ना। जैसे यूएनएससी पे एक आर्टिकल आया हुआ था, वो आर्टिकल हम इसके बाद डिस्कस करेंगे, बट अभी आप यूएनएससी के बारे में मुझे कुछ स्टैटिक बता दीजिए। United Nation Security Council, United Nation यानी संयुक्त राष्ट्र, उसके जी छह ऑर्गन्स होते हैं, इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स। उन ऑर्गन्स में से एक ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है यूएनजीए, यूएनजीए यानी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। इन दोनों में क्या डिफरेंस है, ये दोनों बॉडीज क्या करती हैं, ये मैं अभी आपको एक मिनट में बताऊंगी, बट उससे पहले I want answer सभी से। हाँ जी बिल्कुल, वेरी गुड। <clears throat> जी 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 बताइए। हम्म हम्म मैं पीडीएफ आपको हिंदी में भी प्रोवाइड करवा दूंगी, ठीक है, don't worry. जब आपको मैं पीडीएफ भेजूंगी ना, मेरे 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 उससे आएगा ना, मेरे नाम से जो पीडीएफ आपको शेयर करूंगी मैं, वो मैं आपको हिंदी में प्रोवाइड करवा दूंगी, ठीक है। हम्म और ना मैं आप सभी को एक अच्छी बात बताना चाहती हूँ, मैं ना आज कुछ लोगों का ना इलाज करने वाली हूँ। मैं बहुत अच्छी हूँ कुछ लोगों का ना इलाज करने में, तो आज मैं कुछ लोगों का इलाज करने वाली हूँ। अभी ये लेक्चर खत्म होते ही कुछ लोगों का आज, आज इलाज होने वाला है, बहुत अच्छा इलाज होएगा। चलिए, और I am sure आप समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, तो बहुत अच्छा इलाज आज होने वाला है। मैं बड़ी एक्साइटेड हूँ इलाज करने के लिए, है ना। चलिए, मैं तो आ, जी इलाज करना मेरी हॉबी है। <laughs> चलिए, मैं बहुत अच्छा इलाज करती हूँ लोगों का। चलिए अब बात करते हैं, पहले स्टेटमेंट दी हुई है कि जी यूएनएससी में पंद्रह मेंबर्स हैं, ठीक है, देख लेते हैं। प्रेसिडेंट जो है यूएनएससी के, वो मंथली रोटेशन पर उनकी जो है आ, आ, ये जो होती है, मतलब जो भी बनते हैं वो मंथली रोटेशन उनकी होती है, ठीक है।
ओके जी हाँ, इसका आंसर हम, हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसका आंसर वैसे तो आगे मैं जब एक्सप्लेन करूंगी ना तब उस, इसका आंसर आपको मिल जाएगा, है ना, बट फिर भी वेरी गुड इवनिंग जो अभी मुझसे जुड़, जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का जी। हाँ जी, इसका आंसर आपको थोड़ी देर में मिल जाएगा, पर फिर भी मैं चाहती हूँ कि ऑफलाइन कमेंट्स में, क्योंकि ऑफलाइन कमेंट्स में क्योंकि आ, कुछ चीज़ें हैं तो ऑफलाइन कमेंट्स में आप ज़रूर जो है आ, जी ऑफलाइन कमेंट्स में इसका आंसर आप मुझे देंगे, मैं वहां पर आपका आंसर देखना चाहती हूं। अब हम बात कर लेते हैं अपने मुद्दे की कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल क्या है। जैसा कि मैंने आपको बताया यूनाइटेड नेशंस बना था। यूनाइटेड नेशन किस लिए बना था? क्योंकि आपको पता है वर्ल्ड वॉर हुआ था। वर्ल्ड वॉर होने के बाद एक्चुअली ये एक क्रोनोलॉजी है, ये एक सीक्वेंस है जो आपको याद रखना है। जब वर्ल्ड वॉर वन हुआ था, वर्ल्ड वॉर वन होने के बाद सारे ही पूरे ही दुनिया में पीस यानी शांति की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ी, क्योंकि पीस जो है एकदम डिस्ट्रॉय हो चुका था, खत्म हो चुका था। तब एक बॉडी बनाई गई जिस बॉडी का नाम है League of Nation, League of Nation, ठीक है। अब लीग ऑफ नेशन का क्या काम था कि जी आपको शांति बरकरार करवानी है पूरी दुनिया में, पर ये अपने काम कर, पर ये अपना काम करने में फेल रही और उसी का नतीजा था कि हमें जो है वर्ल्ड वॉर टू देखने को मिली, राइट। अगर इसने अपना काम कर लिया होता, अगर शांति बनी रही होती, तो क्या हम, हम वर्ल्ड वॉर टू हमारे यहाँ होती? नहीं होती। तो वर्ल्ड वॉर टू हमारे यहाँ हुई, ठीक है। अब वर्ल्ड वॉर टू हो गई, तब उसके बाद ये सोचा गया कि हमें कोई और स्ट्रांग बॉडी बनानी पड़ेगी ताकि जिससे जो है पीस मेंटेन रहे, और तब, तब हम इस कॉन्सेप्ट के साथ आए जो कि यूनाइटेड नेशन, जिसको आज हम जिसके नाम से जानते हैं, यानी संयुक्त राष्ट्र, ठीक है, यूनाइटेड नेशंस। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि United Nation world war one के बाद बना था या टू के बाद बना था, टू के बाद बना था, क्योंकि वन के बाद तो लीग ऑफ नेशन बना था जो कि फेल हो गया, इसलिए वर्ल्ड वॉर टू हुआ। वर्ल्ड वॉर टू के बाद उसको, उसको जो है उसके बाद देश और दुनिया में शांति बनाने के लिए हमने जो बॉडी बनाई वो था यूनाइटेड नेशंस, ठीक है। चलिए अब देखिए, जब कोई भी बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी बनती है तो उसके नीचे बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, क्योंकि वो अकेला काम नहीं कर सकती। ऐसे ही हमारी मिनिस्ट्रीज के साथ है, हमारी मिनिस्ट्री अकेले काम नहीं कर सकती, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स उसके नीचे होते हैं। ऐसे ही यूनाइटेड नेशंस में बहुत सारे जो है ऑर्गन्स हैं जो यूनाइटेड नेशन को काम करने में हेल्प करते हैं। उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट है दो ऑर्गन। सबसे पहला है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, जिसका आज मैंने आपसे सवाल पूछा, यूएनएससी, ठीक है। उसमें पंद्रह मेंबर्स होते हैं, दस मेंबर्स, मैं मेंबर्स के बारे में भी आगे चर्चा करूंगी, आपके लिए एक पिक्चर लगाई है मैंने मेंबर्स की भी, वो मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिखाऊंगी। पहले इसका काम बता देती हूँ। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल यानी देश और दुनिया को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, ठीक है, जैसे ही कि इसका नाम है। चलिए दूसरा है United Nation General Assembly, UNGA जिसको बोलते हैं, बहुत सारी रिपोर्ट भी जारी करता है यूएनजीए। इसमें ये है तो छह प्रिंसिपल, बट सबसे इंपॉर्टेंट और जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं ना वो ये ऊपर वाले दो हैं, बाकी से नहीं ज्यादा पूछा जाता, ये ऊपर वाले दो से बहुत सारे सवाल बनते हैं।
यूएनजीए क्या करता है? यूनाइटेड नेशन में जितने भी अपॉइंटमेंट्स होते हैं, जो भी बजट का काम होता है, जो भी फाइनेंस से रिलेटेड काम होता है, पैसों से रिलेटेड काम होता है, ये सारा काम धाम जो है वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली संभालती है। किसको अपॉइंट करना है, कौन कौन सी कुर्सी पे बैठेगा, ये सारी चीजें यूएनजीए संभालता है। ठीक है, समझ आ गया। बाकी अगर मैं आपको बात करूं, अगर मैं आपको एक बारी फटाफट बता देती हूं कि कौन कौन से बाकी ऑर्गन्स हैं, तो हमारा आई सी जे है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। जब दो देशों के बीच में किसी तरीके का, किसी तरीके की किसी भी टॉपिक पर लड़ाई हो जाती है, तो ऐसा तो नहीं है ना मान लो हमारे और चाइना के बीच में लड़ाई होगी तो हम चाइना को अपने सुप्रीम कोर्ट में लाके खड़ा कर देंगे, नहीं, ऐसा नहीं कर सकते, या चाइना हमें अपने कोर्ट में नहीं लेके जा सकती। उस चीज के लिए एक इंटरनेशनल लेवल पर, एक अंतरराष्ट्रीय स्तर पर एक हमारे पास एक कोर्ट है जिसको हम आईसीजे कहते हैं, यूनाइटेड नेशन के अंडर आता है, ताकि अगर एक या जितनी भी कंट्रीज का कोई भी कोई भी किसी भी तरीके की दिक्कत हो जाए तो वो जाके आईसीजे में अपील कर सकते हैं। ठीक है जी, चलिए trusteeship council, economic and social council, secretariat, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके डिटेल में आपको जाने की जरूरत भी बहुत ज्यादा नहीं है। ठीक है, चलिए अब हम बात कर रहे थे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर्स की। सो मेंबर्स हम यहाँ पर होते हैं पंद्रह मेंबर्स, ठीक है, उनमें से पांच तो परमानेंट मेंबर होते हैं और दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं, जिनको हम अस्थायी मेंबर्स कहते हैं। ठीक है, परमानेंट स्थायी, नॉन परमानेंट अस्थायी। तो ये जो पांच है, जो एकदम आपको पता है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, विकसित देश जो हैं, वो पांच देश जो हैं वो सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर्स हैं, UK, Britain, China, France, Russia और यूएस। ठीक है, और बाकी जो है ये बदलते रहते हैं। ठीक है, ये जो दस मेंबर हैं ये बदलते रहते हैं। इंडिया भी आठ साल जो है या फिर आठवीं बार जो है यूनाइटेड नेशन का नॉन परमानेंट मेंबर बना था, पर ये नॉन परमानेंट जो हमें सीट मिली थी ये पिछले साल जो है, यानी दो हज़ार शायद बाईस की मैं बात कर रही हूँ, हाँ 2022 में हमारा जो ये जो कार्यकाल था ये समाप्त हो गया, तो अब हम नॉन परमानेंट मेंबर भी नहीं हैं। अभी का प्रेजेंट स्टेटस ये है कि अभी हम नहीं हैं, पिछली बार हम बने थे और शायद हम आठवीं बार बने थे, है ना। सो ये आपको एक पॉइंट यहाँ पर याद रखना है। सो ये दोनों ही चीजें हैं जो आपको यहाँ पर याद रखनी है। अच्छा, यहाँ पर किस तरीके से फैसले लिए जाते हैं, ये जो पांच है ना जिनको हम परमानेंट बोल रहे हैं, इन्हीं की वीटो चलती है यहाँ पर। देखिए वीटो और मेजॉरिटी वोट में एक डिफरेंस होता है। मेजॉरिटी क्या होता है कि मान लो ये पांच लोग हैं, अगर इसमें से तीन लोगों ने किसी एक मुद्दे पर हाँ कह दी ना, वो उसका मतलब हाँ होता है। बट वीटो क्या होता है कि अगर मान लो चार देश ने तो, मैं यहाँ पर चार देश ने तो हाँ कह दी, बट एक ऐसा देश है, कोई भी देश लगा लो, वो मान नहीं रहा है किसी भी मुद्दे पर, तो वो काम नहीं होगा, क्योंकि उस देश ने जो है उस डिसीजन को वीटो कर दिया है, यानी मना कर, मतलब माना नहीं है, ठीक है, उसकी चलेगी, राइट। <clears throat> ओके प्रियांश जी, बहुत सारे ऐसे देश हैं, इवन हम भी हैं, हम भी अपनी परमानेंट सीट के लिए लड़ रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारे देश हैं, इनफैक्ट अभी बहुत सारी ऐसी भी बातें आ रही हैं कि यूएनएससी का जो पूरा स्ट्रक्चर है ना, मतलब यूएनएससी के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है ना, वो बहुत पुराने हो गए हैं, अब इनमें बदलाव की जरूर, ज़रूरत है। अब ये जो पांच परमानेंट मेंबर है ना, अब ये पांच ही नहीं रहने चाहिए, ये सदियों से पांच ही हैं, इनको बढ़ाओ और नॉन परमानेंट में जो आप लेकर आ रहे हो उनको बढ़ाओ, ठीक है। तो इसको थोड़ा रूल्स एंड रेगुलेशन को बदलाव की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा मतलब बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं कि ये पूरा जो है ये सड़ चुका है और जो है हमें यहाँ पर लाने की ज़रूरत है, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर बता बताना चाहती हूँ, आप एक सेकेंड देखिएगा, ये यहाँ पर आपको कौन कौन से देश दिख रहे हैं, ब्रिटेन, चाइना, फ्रांस, रशिया और यूएस। एक सेकेंड वर्ल्ड मैप में देखिएगा ये ज़रा, हाँ जी। सो अगर आप देखेंगे ब्रिटेन मतलब ब्रिटेन मतलब यहाँ पर, यहाँ की मैं बात कर रही हूँ, फ्रांस मतलब आ, मैं अगेन यहीं की बात कर रही हूँ, ठीक है जी। तो अगर आप देखेंगे तो ये ऊपर ऊपर वाले जो रीजन है ना, नॉर्थ वाले जो रीजन है, यही सारे आ रहे हैं हमारे परमानेंट मेंबर्स में। ये जो नीचे वाले देश है ना, इक्वेटर के नीचे वाले देश हैं, जैसे हम हो गए, ठीक है, अफ्रीका के बहुत सारे देश हो गए, ठीक है, ये इन देशों की तो बात ही नहीं है, मतलब परमानेंट परमानेंट सीट इनको कभी मिली ही नहीं है। तो इसीलिए बहुत सारे अब राष्ट्र राष्ट्र अंतरराष्ट्रीय स्तर पर ये बातें हो रही हैं कि जी आप इनमें थोड़ा बदलाव करो, इन रूल्स को जो है चेंजेस करो इनमें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब जो है इसका पार्ट बन सके, यूएनएससी में मेंबरशिप मिल सके, ठीक है। चलिए वापस आते हैं। हम्म न्यूज़ क्या थी तो हाल फिलहाल में क्या न्यूज़ थी, हाल ही में यूएनएससी ने सैंक्शन करी है एक कमेटी, तो एक एक आतंकवादी थे, उनको बेसिकली यूएन डेजिग्नेट आतंकवादी की लिस्ट एक होती है, उस लिस्ट में डाल दिया गया है। आज से पहले चाइना उसको अलाउ नहीं कर रहा था, चाइना इसको उसमें नहीं जाने दे रहा था। यूएन डेजिग्नेट एक एक मतलब लिस्ट होती है आतंकवादियों की, तो चाइना इसको उसमें नहीं जाने दे रहा था, आप यहाँ पर देख सकते हैं, बट चाइना ने भी ये अलाउ कर दिया है। सो बेसिकली अभी इनको जो है अब आतंकवादी की श्रेणी में डाल दिया गया है, इसलिए यूएनएससी न्यूज़ में था। बस मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, आपका एग्जाम में कहाँ से पूछा जाएगा, एग्जाम में शायद ये ना पूछा जाए कि किस आतंकवादी को डाला गया है वगैरह वगैरह, नहीं, ये नहीं पूछा जाएगा। एग्जाम में पूछा जाएगा यूएनएससी के बारे में, एग्जाम में पूछा जाएगा एफएटीएफ के बारे में, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में, जिसका हमारा हमारा अगला, अब पहले हम यही करते हैं, हमारा अगला सवाल है, ठीक है। अगला सवाल ये कह रहा है कि which is not true regarding FATF. FATF के लिए कौन सी स्टेटमेंट जो है इनमें से वो गलत है। यहां पर नॉट पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर नॉट पूछा हुआ है। बताइए बताइए क्या आंसर है। हाँ जी, वेरी वेरी गुड इवनिंग, जो अभी ज्वाइन करे हैं, वेरी वेरी गुड इवनिंग। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अगर हमें परमानेंट सीट मिली तभी हमारे पास वीटो पावर भी आएगी, बिना परमानेंट सीट के हमारे पास वीटो पावर नहीं आएगी, और उसके लिए हम लड़ रहे हैं कि जी हमें परमानेंट सीट दीजिए, है ना। बताइए दीपाली जी आप भी नए हो मेरी क्लास में, वेरी गुड। आज बड़े नए नए स्टूडेंट्स दिख रहे हैं, तो नए जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सेशन को एक बार लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, है ना, ताकि और भी नए स्टूडेंट्स तक ये मैसेज पहुंच सके कि पांच बजे current affairs का one stop solution the bigger picture आप सभी के लिए मैं लेकर आती हूँ। जी जवाब दीजिए इसका, बिल्कुल सही जितनी भी दे रहे हैं एकदम सही दे रहे हैं। इसमें से मुझे गलत आपको छांट के बताना है, गलत कौन सा है। पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है कि ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। इंटर गवर्नमेंटल, ये जो आप शब्द देख रहे हैं ना इंटर गवर्नमेंटल, इसका मतलब होता है जहां पर अलग अलग देशों की सरकार मिलके बैठ के किसी भी चीज पर फैसला लेती है, उसको हम इंटर गवर्नमेंटल कहते हैं, राइट। चलिए, it was established in eighteen ninety, sorry, nineteen eighty nine, nineteen eighty nine में इसको एस्टैब्लिश किया गया था। जी सेवन कंट्रीज ने इसको किया था, ठीक है। जब I, I mean G seven countries का जब सबमिट हुआ था तब किया गया था। एक प्रॉब्लम को <clears throat> सॉर्ट आउट करने के लिए, वो प्रॉब्लम क्या थी, मनी लॉन्ड्रिंग की जो समस्या चल रही है अभी भी और उस टाइम पर भी, इस चीज को खत्म करने के लिए इस बॉडी को बनाया गया था। वेरी गुड एवरीवन, अटेम्प्ट करते रहिएगा। मैं बेशक नाम आज नहीं ले रही हूं, पर मैं बहुत अच्छे से देख रही हूं कौन कौन अटेम्प्ट कर रहा है, तो सभी अटेम्प्ट करते रहिएगा, बिल्कुल एवरीवन अटेम्प्ट करिए जी। Okay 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 Ram Murthy ji, आपका पहला, पहला दिन है, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरी क्लास में, ठीक है। चलिए, हाँ जी बिल्कुल एग्जैक्टली, यहाँ पर जो है थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है क्योंकि हम इसका मेंबर हैं, इंडिया इसका मेंबर है। अब कोई भी आप ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी आप ग्रुप पढ़ते हो तो एक सवाल आपको जरूर पता होना चाहिए कि हम इस ग्रुप का मेंबर है या नहीं है। तो इंडिया इसका मेंबर है। एफएटीएफ, एफएटीएफ की फुल फॉर्म होती है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। ये किस लिए बनाया गया था? जब ये बनाया गया था तब ये इस मुद्दे की वजह से बनाया गया था कि जी हमारे यहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, ठीक है, जो आप आपको पता है ब्लैक मनी को जो व्हाइट मनी में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है, उसको मनी लॉन्ड्रिंग बोलते हैं। तो मनी लॉन्ड्रिंग हो रही थी, इसीलिए ये बनाया गया था उस चीज को रोकने के लिए। अब धीरे धीरे इसमें एक और टॉपिक ऐड कर दिया गया, वो था टेरर फाइनेंसिंग। जो देश, जो देश आतंकवादियों को पैसा देते हैं उनको और बढ़ावा देने के लिए उसको कहते हैं टेरर फाइनेंसिंग, राइट। तो अब इसमें दो मुद्दे आते हैं। सबसे पहला, पहला है मनी लॉन्ड्रिंग जो शुरू से था, अभी इसमें एक और चीज ऐड कर दी गई है, वो है टेरर फाइनेंसिंग। इन दोनों मुद्दों को बंद करने के लिए, इन पर बैन लगाने के लिए, इनको कंट्रोल करने के लिए एफएटीएफ जो है वो बनाया गया है। अब एफएटीएफ की दो लिस्ट होती हैं, ये भी आपको याद रखना है। एक है ग्रे लिस्ट, एक होता है ग्रे लिस्ट, एक होता है ब्लैक लिस्ट, ठीक है, एक होता है ग्रे लिस्ट और एक होता है ब्लैक लिस्ट। अब एफएटीएफ क्या कहता है कंट्रीज को कि जी अगर आपने मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग जैसे चीजें करी तो हम आपको उठा के ग्रे लिस्ट में डाल देंगे, ठीक है। अब मैं ये भी बताऊंगी कि ग्रे लिस्ट में डालने का क्या मतलब है मेरा। ग्रे लिस्ट में डाल देंगे और अगर तुम फिर भी बाज नहीं आए, कुछ ऐसे लोग होते हैं, ठीक है, जो नहीं बाज आते बोलने के बाद भी, तो अगर आप फिर भी नहीं बाज आए तो हम आपको उठा के ब्लैक लिस्ट में डाल देंगे। और अगर आप ब्लैक लिस्ट में चले गए तो इसका मतलब है कि आपको किसी भी बाहर के देश से या फिर किसी भी बाहर की ऑर्गेनाइजेशन से लोन लेना पॉसिबल, लोन लेने की पॉसिबिलिटी आपकी खत्म हो जाएगी। आप लोन नहीं ले पाओगे बाहर के देश से, मतलब किसी भी तरीके की अगर आपके देश पर कोई भी आपदा पड़ी तो कोई भी आपको पैसे नहीं देगा, कोई भी आपकी हेल्प नहीं करेगा अगर आप ब्लैक लिस्ट में हैं तो, ठीक है। ग्रे लिस्ट में भी कुछ ऐसा सही होता है, मतलब डिफिकल्ट हो जाता है यहाँ पर लोन लेना, पर यहाँ पर तो एकदम पॉसिबिलिटी ही खत्म हो जाती है लोन लेने की, है ना। अब मुझे ये कौन बताएगा कि अभी फिलहाल तीन ऐसे देश हैं जो एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में आते हैं, वो तीन देशों के नाम मुझे आप सभी से जानने हैं। फटाफट मुझे एक बारी सभी स्टूडेंट्स बता दीजिए कि ब्लैक लिस्ट में सिर्फ दुनिया में तीन ऐसे देश हैं जो एफएटीएफ की ब्लैक लिस्ट में आते हैं। मुझे तीनों के नाम जानने हैं और सभी बताइए कि क्या आ, है। हाँ जी दीपांशु जी, मुझे याद है आपका सवाल, मैं आपको मैसेज करूंगी, ठीक है, मैं मैं आपको बता दूंगी ये <clears throat> ये मैगजीन के बारे में मैं आपको बता दूंगी, है ना। बताइए। हम्म हम्म <clears throat> तीनों देशों के नाम एक ही बार लिख दो ना, एक एक करके मत लिखिए, तीनों देशों के नाम एक ही बार लिख दो फटाफट। सभी से आंसर मुझे जानना है, जल्दी से जवाब दीजिए, बड़ा सारा पढ़ना है अभी तो, बहुत सारी चीजें जाननी है। ओके, एक तो जो यहाँ पर अफगानिस्तान लिख रहे हैं, मैं आपको बता दूं अफगानिस्तान नहीं है ब्लैक लिस्ट में, है ना, क्योंकि सब लोग अफगानिस्तान लिख रहे हो। हम्म मैं यहां पर बात कर रही हूं North Korea, North Korea, Iran और म्यांमार की, ठीक है जी जी। म्यांमार अभी हाल ही में ऐड हुआ है, म्यांमार अभी हाल ही में ऐड हुआ है, बड़ी शॉकिंग सी न्यूज थी बट म्यांमार भी है यहाँ पर, ठीक है। बाकी आप सभी को पता है और ये सारे स्टेटमेंट्स जो हैं सही हैं। ये ओईसीडी के बारे में भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, जो डेवलपिंग देश है उनकी एक ग्रुपिंग है, उसको कहते हैं, सॉरी डेवलप्ड देश जो है, विकसित इकोनॉमीज जो हैं। चलिए अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे जो हैं एफएटीएफ वाले कंट्रीज हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं, इंडिया भी यहाँ पर है, आप ये भी यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं, पीछे आते हैं उस सवाल पर। हाँ जी, which of the following statement is correct regarding Ujjwal discom assurance Yojana scheme, बताइए। अगेन एक स्कीम पर सवाल है, स्कीम वाले सवाल आपसे जरूर पूछे जाएंगे, फटाफट बता दीजिए। आज भी मैंने स्कीम ऑफ द डे में एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम डाली है, तो उसको हम पढ़ें उससे पहले मुझे सभी से जवाब जानना है, जल्दी से अटेम्प्ट करिए फटाफट। हाँ जी हाँ जी बताइए, टेल मी। अटेम्प्ट करते रहिएगा, मैं देख रही हूँ, जल्दी से अटेम्प्ट करते रहिएगा, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। जी जी वेरी गुड।
वेरी गुड <clears throat> यहाँ पर दोनों ही जो स्टेटमेंट्स हैं वो सही हैं, मोस्टली आपने सही जवाब दिया है। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। तो यहाँ पर आपको पता ही चल रहा होगा इसका शॉर्ट फॉर्म जो है वो उदय है, इसका शॉर्ट फॉर्म जो है वो उदय है, उदय, उज्जवल डिस्कॉम इंश्योरेंस, ये 2015 में जो है वो लॉन्च हुई थी। सो बेसिकली प्राप्ति भी जो है payment ratification and analysis power procurement में, तो ये बिजली से संबंधित ही है। ये प्राप्ति पोर्टल भी जो है वो इसी से रिलेटेड है ताकि ट्रांसपेरेंसी वगैरह लाई जाए, ठीक है। तो ये बिजली से रिलेटेड है, आप इतना याद रखें, ठीक है। चलिए अब एक रिपोर्ट के बारे में सवाल पूछ लेते हैं। वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है? मिलिट्री एक्सपेंडिचर कि कौन सा देश अपनी मिलिट्री पे कितना खर्चा करता है, इस चीज के बारे में कौन सा इंस्टीट्यूट है जो बात करता है? सिपरी, एमनेस्टी इंटरनेशनल, ये इंटरनेशनल है, ठीक है, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ या फिर यूनिसेफ। अब यहां से अगर आपको सवाल नहीं पता है तो एलिमिनेशन टेक्निक का यूज करिए। यूनिसेफ को तो आप कर सकते हैं कैंसिल, ठीक है, ये बच्चों से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है। और मैंने मिलिट्री, मैंने, मैंने क्या पूछा है, मिलिट्री एक्सपेंडिचर का सवाल पूछा है, तो यूनिसेफ को तो आप सीधा सीधा कैंसिल आउट कर सकते हैं यहां से। एलिमिनेट, एलिमिनेट करना, एलिमिनेशन टेक्निक सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कभी भी किसी को भी सीधे सीधे आंसर हंड्रेड परसेंट नहीं आ सकते। एलिमिनेट करके ही हम सही आंसर पर पहुंचते हैं जिनके हमें नहीं आते, है ना। अगर आते हैं तो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बढ़िया है, आप फटाफट, अ, उसको टिक करके आगे बढ़िए, बट अगर नहीं आते तो एलिमिनेशन करना, थोड़ा गेस वर्क सीखना, ये सारी चीज़ें सीखना बड़ा ज़रूरी है। <clears throat> SIPRI, Amnesty International, Amnesty International भी मैं बता दूं, एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है वो पीस वगैरह मेंटेन करने के लिए एक है, एक ऑर्गेनाइजेशन है। बिल्कुल एवरीवन, बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी ने, जी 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 बिल्कुल, हाँ जी हाँ जी, संदीप पटेल, आप भी शायद नए हो मेरी क्लास में, वेरी गुड, <clears throat> आपने सही जवाब दिया है एकदम। मैं यहाँ पर सिपरी की ही बात कर रही हूँ, तो यहाँ पर <clears throat> ये जी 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 स्टॉकहोम इंटरनेशनल, मैं इसी की बात कर रही हूँ। वेरी गुड एवरीवन। न्यूज़ क्या थी? न्यूज़ ये थी, हाल ही में इंडिया और रशिया ने अपना जो है शुरू कर दिया है मैन्युफैक्चरिंग किसका, ए के टू जीरो थ्री असॉल्ट। तो अगर ये नाम भी आपसे पूछा जाता है कि ये जो राइफल्स है ये किस चीज़ से, किस कंट्री से बिलोंग करती है, तो ये इंडिया और रशिया दोनों के बीच में ये एक प्रोजेक्ट है। तो आप ये रशिया का नाम यहाँ पर बहुत आपको याद रखना है। रशिया के साथ हमारे और भी बहुत सारे मिसाइल्स, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, चाहे वो ब्रह्मोस हो गया, चाहे वो सुखोई हो गया, चाहे वो मिग हो गया, है ना, बहुत सारे हैं जो हम रशिया के साथ जो है अपनी ये सारी चीज़ें प्लान करते हैं। तो ये सारे ही नाम भी आपको पता होने चाहिए कि कौन सी मिलिट्री, कौन सी आप बोल सकते हो मिलिट्री कह रही हूँ मैं, कौन सी ये मिसाइल्स हो गई, राइफल्स हो गई, है ना, या फिर कोई भी मिलिट्री का कोई भी आर्म्स एम्यूनेशन हम कौन से देश से परचेज कर रहे हैं। अब क्योंकि मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ कि कौन से देश से हम परचेज कर रहे हैं, तो हमारे लिए एक और चीज़ हो जाती है बड़ी इंपॉर्टेंट जानना कि कौन सा ऐसा देश है जो सबसे ज़्यादा इन चीज़ों को, मिलिट्री वाले जो इक्विपमेंट्स होते हैं इन चीज़ों को एक्सपोर्ट करता है, उनका निर्यात करता है बाकी के देशों में। तो यहाँ पर उसके लिए आप सभी के लिए मेरे पास एक ग्राफ है और वो कंट्री है यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स। और इसीलिए शायद बहुत ज़्यादा वॉर्स को, जो युद्ध होते रहते हैं उनको बढ़ाने, जो युद्ध होते रहते हैं, मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसी भी दो देश के बीच में अगर युद्ध हो रहा है तो उसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो यूएस को होता है, क्योंकि इनका तो सामान बिक रहा है ना, तो यूक्रेन को ये सामान बे-, बेच रहे हैं और उससे जो यूक्रेन और रशिया का जो वॉर है वो बढ़ता जा रहा है, ठीक है, तो इनका तो फायदा हो रहा है, ठीक है। उसके बाद रशिया है। अच्छा, यहाँ पर एक, एक यहाँ पर एक वेबसाइट आपको दिख रही है, यहाँ पर ये एक नाम दिख रहा है, सॉरी आपको एक नाम दिख रहा है, एक कंपनी का नाम है स्टैटिस्टिका, स्टैटिस्टिका। तो आप मुझे एक बारी, अ, ये कोई बता सकता है कि कहाँ की, अ, कहाँ की, अ, कुछ भी बोलो, कंपनी बोलो, कुछ भी बोलो, बॉडी है, कहाँ की है ये, कौन से देश की है ये, कोई मुझे बता सकता है? बड़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी अच्छे ग्राफ्स होते हैं अगर आपने कभी, अ, गूगल किया हो तो। जी कोई बात नहीं, मैं बता देती हूँ, जर्मनी, ठीक है, जर्मनी से ये बिलोंग करती है। चलिए अब बात करते हैं who is not a member of BIMSTEC. अब यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट बॉडीज लेकर आई हूँ आज और कुछ ट्रिक्स भी लेकर आई हूँ जिससे आपको मेंबर कंट्रीज याद हो जाएं। तो पहले बिम्स्टेक का बता दीजिए, उसके बाद पहले बिम्स्टेक का बता दीजिए, उसके, उसके बाद हम देखेंगे। हम्म। <clears throat> हम्म, हम्म, जी चलिए। अच्छा, सबसे पहले तो ना यहाँ पर ये यूरोप जो लिखा हुआ है ना, यूरोप एक तो कोई कंट्री नहीं है, ठीक है, यूरोप जी एक कॉन्टिनेंट है जिसमें बहुत सारी कंट्रीज आती है। तो ये तो वैसे ही अजीब सा लग रहा है, ये तो वैसे ही गलत हो जाता है। चलिए मेंबर कंट्रीज देख लेते हैं बिम्स्टेक का, ठीक है। चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम शुरू करते हैं, मैप से शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पर देखेंगे, आपको दिख रहा होगा, हम्म, यहाँ पर हम शुरू करते हैं नेपाल, भूटान, इंडिया तो है ही, उसके बाद श्रीलंका, बांग्लादेश, उसके बाद जब आप इधर आते हो तो आपके पास म्यांमार और थाईलैंड भी इसके मेंबर कंट्रीज आपको मिलेंगे, ठीक है। ये आप यहाँ पर मैप भी देख सकते हो। अच्छा, बिम्स्टेक से ना यहीं से आपको याद हो जाएगा, कैसे याद रखना है मैं बताती हूँ आपको। बिम्स्टेक की एक तरीके से फुल फॉर्म की तरीके से आप इसको याद रख सकते हो। तो मैंने भी इसको जैसे बिम्स्टेक की कोई फुल फॉर्म हो इस तरीके से याद किया था। बस दो एक्स्ट्रा कंट्री है जो हमें ऐड करनी है, वो हम कर लेंगे, है ना। चलिए बी से हम याद कर लेते हैं जी बांग्लादेश, आई से हम ऐड कर लेते हैं, याद कर लेते हैं इंडिया, ठीक है। एम से हम याद कर लेते हैं क्या, म्यांमार। और प्लीज कंफ्यूज मत होइएगा, म्यांमार है कि मालदीव है, ठीक है। यहाँ पर मैं म्यांमार की बात कर रही हूँ, मालदीव्स इसका पार्ट नहीं है, ये आपको एक डिफरेंस याद रखना है। जनरली हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि म्यांमार था कि मालदीव्स था कि मॉरिशस था, तो <laughs> या कि तो ये सारे अलग अलग कंट्रीज हैं, है ना। चलिए उसके बाद एस से हम याद कर लेते हैं श्रीलंका, उसके बाद हम टी से याद कर लेते हैं थाईलैंड, ठीक है। अब ई और सी से कोई भी कंट्री नहीं है, बट हमारी दो कंट्रीज बची हैं, नेपाल और भूटान, जो हमने नहीं याद करी है। तो आप नेपाल और भूटान थोड़ा एक्स्ट्रा याद कर लीजिए, बाकी ये एज अ फुल फॉर्म इसको आप याद रख सकते हो, ठीक है। मेंबर आपसे पूछे जा सकते हैं तो मेंबर्स आपको याद रखने हैं। और क्योंकि बिम्स्टेक की मेंबर कंट्रीज में आपको याद करवा रही थी तो मैंने सोचा कुछ और एक आध ट्रिक्स मैं आपको बता देती हूँ, एक आध और ऑर्गेनाइजेशंस की, जिससे आपको सारे मेंबर कंट्रीज जो हैं याद रहे। बट उससे पहले मैं सभी को, हम जो है लास्ट में एंड लास्ट में लास्ट हम आने वाले हैं, ठीक है, लास्ट हम एंड आने वाले हैं अपना लेक्चर का एंड में, मतलब बहुत सारी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट डिस्कस करते हैं। तो अगेन मैं बस यही रिक्वेस्ट करूंगी कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं एक बारी फटाफट आ जाइए, क्योंकि वो एमएसएमई वाला जो टॉपिक है ना आज मैं जो डिस्कस करने वाली हूँ वो अभी हम शुरू करने वाले हैं कुछ ही मिनट में, तो उसके लिए मुझे सबकी प्रेजेंस चाहिए, वो सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। चलिए तो आसियान देख लेते हैं। सबसे पहले तो मैं मैप में दिखा देती हूँ। I am sure आप ये समझ पा रहे होंगे कि ये कौन सा एरिया का मैप है। अगर नहीं समझ पा रहे, एक बारी मैं आपको वर्ल्ड मैप में दिखा देती हूँ, है ना। वर्ल्ड मैप भी था ना आज हमारे पास, हाँ वर्ल्ड मैप। तो वर्ल्ड मैप में आप ये वाला एरिया देख रहे हो क्या, ये वाला एरिया, ये वाला है आसियान वाला, ठीक है। इंडिया हमारा यहाँ पर है। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखो तो ये वाला जो एरिया है यहाँ पर सारी आसियान कंट्रीज हैं, ठीक है। अब इसी इसी को जूम इन करके पढ़ें, चलिए पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं इसी को जूम इन करके, बिल्कुल। सो यहाँ पर भी दो जो एम से जो कंट्रीज हैं उनके बीच में कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पर भी म्यांमार है और उसके साथ साथ यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, <clears throat> मलेशिया, मलेशिया ना तो यहाँ पर <laughs> ना तो यहाँ पर आपका मालदीव्स है, ना आपकी कोई और, अगर आपको कंट्री लग रहा हो तो म्यांमार, मलेशिया, उसके बाद Thailand, Cambodia, Singapore, Indonesia, Laos, Vietnam, Philippines और ब्रुनाई। ठीक है, ये आपके कुछ कंट्रीज हैं, आप मैप में देख सकते हैं। याद कैसे करना है आप ये यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसे याद करना है। इसका छोटा सा है कि एमबीबीएस आप याद रखें, MBBS clip TV, MBBS clip TV करके जो है आप याद रख सकते हैं, which stands for Malaysia, Brunei, हाँ दिस इज या ये बर्मा है, पर आप इसे, आपको पता है बर्मा क्या है, यहाँ पर म्यांमार से याद रख सकते हैं, ब्रुनाई, सिंगापुर, कंबोडिया, लाओस, ठीक है, आई से इंडोनेशिया, पी से फिलीपींस यानी मानिला, ठीक है, फिर उसके बाद थाईलैंड और वियतनाम, एमबीबीएस क्लिप टीवी, ठीक है। बढ़े आगे, एक और चीज मुझे आपको बतानी है, सार्क। सार्क को पहले हम यहाँ देख लेते हैं, ठीक है, उसके बाद हम आगे चलेंगे। सार्क को पहले एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। सार्क, सार्क क्या है? South Asian Association for Regional Cooperation. Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Sri Lanka, Pakistan, Nepal, Maldives. I am sure अगर मैं ऐसे पढ़ेंगे, आप कोई भी ऐसे पढ़ेगा तो आसानी से याद नहीं होगा, इसलिए हम थोड़ा सा उसको जो है याद करने की कोशिश करते हैं। अगेन ये ट्रिक भी सेम ही उससे है, सेम ही ट्रिक से है जो अभी हमने पीछे पढ़ा है, एम बी बी एस से ही है, बट यहाँ पर आपको पेन याद करना है। पेन मतलब पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया और नेपाल। वैसे तो इन देशों, इन दोनों के बीच में तो पेन रहता ही है, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में। सो आप इस तरीके से <clears throat> एम बी बी एस पेन करके याद रख सकते हैं इसको, ठीक है। ये है सार्क का, वो था आसियान का, और उससे पहले हमने करी है बिम्स्टेक। क्या आप एक चीज नोटिस कर रहे हैं कि हम जो है, इंडिया जो है बिम्स्टेक और सार्क, बिम्स्टेक और सार्क आप यहाँ पर देख सकते हैं, बिम्स्टेक और सार्क सिर्फ ये ऐसी दो ऑर्गेनाइजेशन है जिसका इंडिया पार्ट है, आसियान का इंडिया पार्ट नहीं है। ये आपको याद रखना है किसी भी हालत में। शायद आपको लगेगा क्योंकि हम आसियान के साथ बहुत सारे समिट्स करते रहते हैं, हमने अभी अभी एक फ्रेंडशिप का आप बोल सकते हो कुछ सेलिब्रेट भी किया है, एक फ्रेंडशिप बॉन्ड हमने आसियान के देशों के साथ सेलिब्रेट किया है, तो आप ये आए दिन खबर शायद सुनते रहते होंगे कि आसियान के साथ हमने ये करा वो करा, बट हम इसका मेंबर नहीं है। इस चीज़ से आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। विच इज ट्रू रिगार्डिंग प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। गरीब कल्याण अन्न योजना, सभी से आंसर चाहिए और फटाफट बता दीजिए क्या इसका आंसर है। <clears throat> हाँ जी, हम्म बताइए। जी बिल्कुल। हम्म ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो 2013 वाला था उसके तहत जो है ये स्कीम को लाया गया है। नोडल मिनिस्ट्री इसकी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, तो सारे ही यहाँ पर जी बिल्कुल बिल्कुल एवरीवन, अरे बहुत बढ़िया, बहुत बहुत शानदार, बिल्कुल सारे ही स्टेटमेंट्स यहाँ पर सही हैं। ये लोगों को जो है कोविड में हेल्प करने के लिए, ठीक है, ये लाया गया था। ठीक, चलिए आप यहाँ पर भी देख सकते हो ऑलमोस्ट वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत जो है इनको राशन देने की बात हुई थी, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं जो हमने वहाँ पर ऑलरेडी देख ली है। ठीक है, ओके। अब ये न्यूज़ में क्यों था? ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि आज ही एक बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में एक आर्टिकल आया हुआ था कि जी प्रधानमंत्री जो ये गरीब कल्याण योजना है इसके तहत सबको जो है राशन बराबर नहीं मिलता है, क्योंकि इसके तहत सिर्फ उन लोगों को राशन मिलता है जो 2000, हमारा सेंसस आखिरी बार कब हुआ था? 2011 में हुआ था। ठीक है, अभी होना है 2000, शायद सितंबर 2023 में होना है। पिछली बार वाला जो 2011 में सेंसस हुआ था उसके बेसिस पर जो भी डेटा है, जो भी डेटा है उसको तो इसके जो भी डेटा है उसी के बेसिस पर जो भी नंबर्स हैं वो जो भी नंबर्स हैं उसी के बेसिस पर सिर्फ उतने लोगों को जो है खाना दिया जा रहा है, तो सब लोगों को तक ये फैसिलिटी नहीं पहुंचाई जा रही है, इसीलिए ये न्यूज़ में था। ऑल्सो जिन लोगों के पास आधार कार्ड और ये सब चीज़ें नहीं है, तो आज का आर्टिकल इसलिए था कि जी सब लोगों तक इसका फायदा नहीं पहुंचाया जा रहा है, जितने तक पहुंचना चाहिए उतने तक नहीं पहुंच रहा है, ऐसे करके एक आर्टिकल था, उसका मैंने क्रक्स आपको बता दिया है, इसलिए मैंने उसका स्टैटिक क्वेश्चन क्वेश्चन बना के आपके सामने प्रस्तुत कर दिया। अब बात कर लेते हैं स्कीम ऑफ द डे की, तो सेशन को शेयर कर दीजिए ना, ताकि स्कीम ऑफ द डे और अब वो एमएसएमई पे जो मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ वो सभी आप सभी को जानना है, आप सभी को पता होना चाहिए, नहीं? हाँ जी जी, चलिए तो बात करते हैं हम अराइज की। अटल अराइज की जब हम बात करते हैं तो ये है आत्मनिर्भर भारत अराइज, ठीक है, जिसका मतलब है अटल न्यू इंडिया चैलेंज, जहां पर कुछ नहीं, ये बेसिकली एमएसएमई सेक्टर के लिए है ताकि उनके इनोवेशन में, उनके स्टार्टअप में उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर सके। तो अगर सीधा सीधा यही सवाल आ जाता है कि कौन से सेक्टर से रिलेटेड है, हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड है या फिर एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड है, एमएसएमई से रिलेटेड है, तो ये एमएसएमई से रिलेटेड है ताकि उनको हम मार्केट में बेटर जो है फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर सकें, बेटर चीज़ें प्रोवाइड कर सकें और उनके स्टार्टअप्स में हेल्प कर सकें, उनके इनोवेशन में हेल्प कर सकें, वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छे रिसर्च कर सकें, उसके लिए अराइज स्कीम जो है वो बनाई गई है। ऑल्सो यहाँ पर अटल, अटल की बात हो रही है, देखिए जहाँ पर भी अटल आ जाता है ना तो वहाँ पर इनोवेशन की बात होती है, वहाँ पर नीति आयोग की बात होती है।
ठीक है। सो यहाँ पर आपको ये याद रखना है और बहुत ज़्यादा इसमें जो है चीज़ें नहीं है। अच्छा, यहाँ पर आप ये याद रख सकते हैं कि इसको कौन-कौन देखेगा, इस पूरी स्कीम को कौन-कौन देखने वाला है। तो यहाँ पर अटल इनोवेशन मिशन आ गया तो नीति आयोग तो ऑटोमेटिकली आ गया, ये हमें पता है, तो नीति आयोग, ठीक है। उसके साथ साथ इसरो भी इस पर ध्यान देगा, ministry of defence, food processing industry, health and family, housing affairs, ये थोड़ा थोड़ा पोर्शन जो है इस पर थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा जो है एडमिनिस्टर करने का काम करेंगे। बाकी मेजरली है किसके लिए ये स्कीम, ये एमएसएमई वालों को बेटर करने के लिए है, उनकी हेल्प करने के लिए है। इतना आपको ध्यान रखना है, ये जरूर ध्यान रखना है। चलिए, तो जो आज नए स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि आज काफी सारे नए स्टूडेंट्स हैं, आप मैसेज भी कर रहे हैं कि मैम हम नए हैं, तो काफी सारे नए स्टूडेंट्स हैं जी, काफी सारे नए स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर। <clears throat> तो उनको मैं बता दूं कि जब आप अपना डिस्क्रिप्टिव लिखते हो तो डिस्क्रिप्टिव लिखते टाइम, हाँ, तो जितने भी डिस्क्रिप्टिव लिखते हो, डिस्क्रिप्टिव लिखते टाइम आप एक शॉर्ट फॉर्म है जिससे अलग-अलग एंगल्स आप अपने आंसर में इंक्लूड कर सकते हो, वो है पेस्टल टेक्निक, जिसमें आप ये ये एंगल्स आप अपने आंसर में लिखते टाइम इंक्लूड कर सकते हो। जैसे क्या कोई पॉलिटिकल एंगल है, कोई इकोनॉमिक एंगल है, है ना, कोई सोशोलॉजिकल एंगल है, टेक्नोलॉजिकल एंगल है, कोई टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ कोई मुद्दा है, मतलब कोई पॉइंट है, तो वो आप अपने उसमें यूटिलाइज कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। या फिर कोई एनवायरनमेंट से, मतलब कोई भी टॉपिक ऐसा आ गया, उस टॉपिक से एनवायरनमेंट पर क्या इंपैक्ट पहुंचेगा, उस टॉपिक से इकोनॉमी पर क्या इंपैक्ट पहुंचेगा, है ना। तो ये सारे जो है ये चीजें आप इस टेक्निक को यूज करके ये सारे एंगल्स लिख सकते हैं। चलिए, आज का सवाल है जो एमएसएमई है उसमें बहुत ज़्यादा क्षमता है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, पर उसके बहुत ज़्यादा चैलेंजेस भी हैं, बहुत ज़्यादा कंसर्न्स भी हैं, ठीक है। वो क्या-क्या चैलेंजेस है और उनको कैसे हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। हाँ जी, चलिए तो हम शुरू करते हैं ये एमएसएमई। सो एमएसएमई आपको पता है जब कोई भी आंसर हमें लिखना होता है सबसे पहले तो उसका इंट्रोडक्शन करना होता है। इंट्रोड्यूस करते टाइम आपको जो भी चीज़ें उसके बारे में पता है, अगर कोई फैक्ट पता है, अगर कोई रिपोर्ट पता है, अगर कोई स्कीम पता है, तो उस चीज़ से आप अपना इंट्रोडक्शन शुरू करिए, ठीक है। <clears throat> उस चीज़ से आप अपना इंट्रोडक्शन शुरू करिए। जैसे मैंने एमएसएमई का यहाँ पर लिखा है कि जी बहुत बहुत ऐसा बड़ा सेक्टर है क्योंकि बहुत सारे लोगों को जॉब वगैरह प्रोवाइड करता है। अगर जॉब के नंबर पता है, कोई परसेंटेज पता है, वो ज़रूर मेंशन करिएगा, है ना। कोई स्कीम पता है, कोई वर्ल्ड बैंक की कोई रिपोर्ट पता है, या फिर आरबीआई की कोई रिपोर्ट पता है, नीति आयोग की कोई रिपोर्ट पता है, तो उस चीज़ से अपना इंट्रोडक्शन शुरू करिएगा, ठीक। उसके बाद अब हमें ये बताना है कि जो एमएसएमई सेक्टर है वो इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, ठीक है, क्योंकि सवाल में भी यही पूछा गया है कि ये जो है बड़ा अच्छा सेक्टर है, बहुत ज्यादा क्षमता है इसमें। अब इसकी क्षमता को हमने प्रूफ तो करना पड़ेगा ना हमें, तो उसके बारे में कुछ अच्छी चीजें तो बतानी पड़ेंगी। सो एम्प्लॉयमेंट ये बहुत ज्यादा प्रोवाइड करता है, ऊपर ही हमने देखा, ठीक है। रूरल एंटरप्रेन्योरशिप, रूरल एंटरप्रेन्योरशिप प्रोवाइड करता है। आपको पता है 2011 के सेंसस के हिसाब से हमारे यहाँ पर जो 68% से ज़्यादा पॉपुलेशन गांव के एरियाज में रहती है, तो उनको भी हेल्प करने के लिए ये एमएसएमई सेक्टर बहुत अच्छा काम करता है। नॉन एग्रीकल्चर लाइवलीहुड, आजकल जो है एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा लोगों की हेल्प नहीं करता है, हेल्प मतलब हेल्प करता है बट हेल्प का मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में नहीं रहते हैं जो एग्रीकल्चर फील्ड में है। तो अगर आपको हटके कोई अपना दूसरा बिजनेस करना हो तो एमएसएमई आपका सबसे अच्छा ऑप्शन है, तो एमएसएमई में भी आप जो है अपना काम वगैरह कर सकते हैं। फीमेल पार्टिसिपेशन, अब ये भी आप याद रखिए कि जितना भी एमएसएमई सेक्टर है, ठीक है, एमएसएमई जो सेक्टर है उसका ट्वें-, उसकी जो 20% जो है, मतलब आप बोल सकते हो कि वुमेन भी जो है इनमें काफ़ी ज़्यादा काम करती है, तो एक वुमेन एम्पावरमेंट के लिए भी ये सेक्टर काम कर सकता है। आप देख रहे हो कैसे वुमेन वाला, आ, पॉइंट भी हमने ऐड कर दिया, तो ये वुमेन वाला पॉइंट, अगर कोविड से कोई रिलेटेड पॉइंट है वो वाले पॉइंट, वो वाले पॉइंट भी आपको ऐड करने हैं कि जो भी टॉपिक है अगर वो वुमेन की हेल्प कर रहा है, ठीक है, बेटर पेज इसमें एग्रीकल्चर से तो बेटर ही आपको जो है तनख्वाह वगैरह मिल जाती होगी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब ये इक्वालिटीज़ को भी रिड्यू-, इन, इन, इनइक्वालिटीज़ को भी रिड्यूस करता है, है ना, जो गांव और शहर के बीच में जो इनइक्वालिटी होती है ना कि एक शहर में लोगों को ज़्यादा तनख्वाह मिलती है, गांव में कम मिलती है, तो अगर एमएसएमई सेक्टर में ही काम कर रहे हैं दोनों, चाहे वो गांव में रह रहा हो शहर में रह रहा हो, तो वो इस एक तरीके की इनइक्वालिटीज़ जो हैं वो बेटर हो जाएंगी। <clears throat> ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं चैलेंजेस। चैलेंजेस क्या हैं, क्या चैलेंजेस फेस कर रहा है हमारा ये सेक्टर। सबसे बड़ा तो है जी फाइनेंस, कि इसके पास पैसे नहीं हैं, तो पैसों वाला जो है एक बेटर करना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पर आपको याद रखना पड़ेगा कि जितने भी चैलेंजेस होते हैं ना वो ही सॉल्यूशन भी हो सकते हैं। जैसे मान लो चैलेंज है कि इस सेक्टर के पास पैसे की कमी है, ये सोल्यूशन भी तो हो सकता है ना कि इस सेक्टर को पैसे चाहिए या फिर इस सेक्टर को पैसे देने चाहिए सरकार को, सोल्यूशन भी हो गया, प्रॉब्लम भी यही है, है ना। जो तो आप दोनों ही सोल्यूशन और प्रॉब्लम वाले पॉइंट दोनों सेम लिख सकते हैं। रॉ मटेरियल का प्रॉब्लम है, रॉ मटेरियल महंगा मिलता है, ठीक है, अगर आपको कुछ अपना बनाना है तो उसके लिए कच्चा सामान भी तो खरीदना पड़ेगा, वो महंगा मिलता है, उसके लिए पैसे नहीं है, तो ये एक प्रॉब्लम है। मॉडर्न टेक्नोलॉजी इनको नहीं आता कि किस तरीके से टेक्नोलॉजी वगैरह को यूज़ कर पाए। हमारे यहाँ तो बहुत सारे लोगों को यूपीआई फ़ोन पे यही चलाना नहीं आता, तो और सारी तो टेक्नोलॉजी आप भूल ही जाओ, है ना। अब इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड बड़ी सारी दिक्कतें हैं, मतलब अगर आपको कोई अपना बिजनेस, कोई अपना छोटा सा भी काम शुरू करना हो, उसका बिजली का कनेक्शन, उसका पानी का कनेक्शन, ये सब कनेक्शन लेने में ही आपको इतना टाइम लग जाता है, तो ये सारी दिक्कतें हैं जिसको हम रेड टेपिज्म भी कहते हैं कि फाइल जो है दफ्तरों में पड़ी रहती है, पास नहीं होती, ठीक है। लेबर रिलेटेड चैलेंजेस हैं, स्किल, स्किल जो है उस वो दिक्कत है, तो स्किल रिलेटेड पॉइंट भी आप लिख सकते हैं, स्किल की दिक्कत है, स्किल नहीं है लोगों के पास तो स्किल प्रोवाइड करी जानी चाहिए, एजुकेशन प्रोवाइड करी जानी चाहिए, अवेयरनेस प्रोवाइड करी जानी चाहिए लोगों में, है ना, ताकि ये इन लोगों के पास अच्छी स्किल हो और अच्छे तरीके से ये चीज़ें कर सके। अब यहाँ पर अब यहाँ पर वे फॉरवर्ड में या फिर कंक्लूजन में आप यही लिख सकते हो कि इनको जो है हमें लोन वगैरह की फैसिलिटी करवानी चाहिए और उसमें आप मुद्रा अटैच कर सकते हो। एग्जाम्पल और स्कीम जितनी अटैच करोगे उतना बेहतरीन आपका आंसर बनेगा। मुद्रा में आपको पता है तीन तरीके के लोन मिलते हैं, कौन कौन से? शिशु, किशोर और तरुण, मतलब पचास हजार से लेके दस लाख तक के आपके जो हैं लोन मिल जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। आपको अगर सिखा दिया जाए, स्किल आपको दे दी जाए, आपको ये बता दिया जाए कि जी आपको टेक्नोलॉजी को कैसे यूज़ करना है वगैरह वगैरह, तो आप जो है बेटर परफॉर्म कर सकते हो। तो ये आप लिखें, है ना। जितनी भी सरकार पॉलिसी बनाता है वो इन लोगों को ध्यान में रखकर बनाए तो इन लोगों को और ज़्यादा फायदा होगा। तो पॉलिसी मेकिंग भी आप लिखें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लिखें। अब यहाँ पर मैंने ये लिस्ट लगाई है, मैं शेयर कर दूंगी। ये एमएसएमई से एमएसएमई सेक्टर से रिलेटेड जितनी भी जितनी भी स्कीमें वगैरह हैं, यहाँ से आप एग्जाम्पल जो हैं वो उठा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी स्कीम्स हैं जो एमएसएमई सेक्टर को हेल्प करने के लिए लाई गई हैं। ये मैं आपको एज it is share कर दूंगी। यहाँ से स्कीम का नाम उठा के आप अपने एग्जाम में ज़रूर लिख कर आइएगा, ठीक है। हाँ जी, और भी बहुत सारी है, ऐसा नहीं है, और भी बहुत सारी है, तो आप ये लिख कर आइएगा। और मैं आपको बता दूं, सिडबी के लिए जितने भी बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं, मैं उनके लिए एक दो दिन में जल्द ही एक टेन डेज की स्ट्रैटेजी लाने वाली हूं, तो इसके लिए भी आप एक्साइटेड रहिएगा। ये यूट्यूब पे ही होगी, फ्री होगी। इसकी सारी डिटेल्स मैं अपने टेलीग्राम शेयर पे, टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगी। उसके साथ साथ मैं यहाँ पर एक चीज़ लेना चाहती हूँ, आप मुझे एक सेकंड दीजिए। तो 2023 में आप किसी भी एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं, आपके पास सबसे अच्छा ऑप्शन है बैंक महापैक प्लस में एनरोल करने का, क्योंकि उसमें आते हैं बहुत सारे एग्जाम्स। मैं आपको फटाफट दिखा देती हूँ। बैंक महापैक प्लस में जब आप अड्डा के साइट पर जाएंगे तो अगर आपको, क्योंकि मुझे पता है 2023 में बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत सारे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे, आप एग्जाम का नाम यहाँ पर देख सकते हैं, IBPS, RRB clerk, RRB PO, SBI clerk, ठीक है, आरबीआई असिस्टेंट, ठीक है, एलआईसी एएओ अभी जो है वो निकला है। उसके अलावा ये सारे आरबीआई, सेबी, नाबार्ड, सिडबी, किसी के लिए भी नाबार्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है, आने वाला है, आप प्रिपेयर ज़रूर करिएगा, बड़ा अच्छा वो है, ठीक है। उसके बाद अगर आपको ये एनरोल इसमें करना है, क्योंकि मैं यहाँ पर आपके current affairs ले रही हूँ, अगेन आपको वाई सिक्स सेवन फोर यहाँ पर कोड यूज़ करना है, क्योंकि इसी के साथ आपको काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट मिलने वाला है, जो मैं आपको फटाफट दिखा देती हूँ। जब आप इसको अप्लाई करेंगे तो जो कोर्स आपको पूरा महापैक प्लस आपको तीस हज़ार चार सौ निन्यानवे में पड़ रहा था, वो सिर्फ आपको सात हज़ार रुपये में पड़ेगा। इसमें आपकी तीनों ही स्टेजेस, प्रीलिम में, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यूज, तीनों ही स्टेजेस की तैयारी करवाई जाएगी, सारे टेस्ट वगैरह। और मैं current affairs जब करवाती हूँ तो आपको पीडीएफ भी दूंगी, है ना, मंथली या वीकली जो भी है, जो हम वो डिसाइड कर लेंगे, तो वो आपको ज़रूर मिलने वाला है, ठीक। तो ये आप जो है ध्यान रखिए। मैं यहाँ पर तो आप ये एग्जैक्टली वही है जो मैंने आपको बताया है। उसके अलावा अगर अलग से आपको एनरोल करना है सेल में, bank of Maharashtra, MP cooperative bank, RBI, ठीक है, जो अगर आपको अलग से लेना है तो आपको सेम करना है, सेम तरीके से आपको करना है, सेम कोड आपको यूज करना है, सेम कोड आपको यहाँ पर टाइप करना है वाई सिक्स सेवन फोर। जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको ये पूरा जो है डिस्काउंटेड रेट में यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो और इन दोनों ही प्लेटफॉर्म्स पर आप मेरे से जुड़ना ना भूलिए। ये मेरा टेलीग्राम है जहाँ पर मैं पीडीएफ वगैरह शेयर करती हूँ, ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, तो इन दोनों पर ही आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं ताकि, है ना जी। चलिए चलिए, तो आप यहाँ दोनों आइए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आ, ये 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 मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है ना, आप यही टाइप नाम जो है वो टाइप करिए, आपको मिल जाएगा। चलिए, थैंक यू सो मच आज के लिए, थैंक यू सो मच, कल फिर से मिलते हैं। Thank you so much, have a good day ahead, bye bye.